दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय, मेरे YouTube channel IOCE यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर एजुकेशन में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, आज की अपनी इस वीडियो में हम जानेंगे कि यदि आप अपने मोबाइल के जरिए Gmail के माध्यम से यदि आप किसी व्यक्ति को मेल सेंड कर रहे हैं तो उस मेल को कंपोज करते समय आप किसी फाइल को अपने मेल के साथ कैसे अटैच कर सकते हैं। देखिए, फाइल अटैच करने के दो साधन हो सकते हैं। पहला, वह फाइल वह PDF फाइल हो सकती है, वह कोई इमेज हो सकती है या कोई दूसरी फाइल हो सकती है। वह फाइल आपके मोबाइल के अंदर पहले से सेव है और उस फाइल को आप मेल के साथ अटैच करना चाहते हैं। दूसरा तरीका यह हो सकता है कि आपने पहले से अपनी उस फाइल को गूगल ड्राइव के ऊपर सेव करके रखा हुआ है और गूगल ड्राइव के जरिए डायरेक्टली आप उस फाइल को अपने मेल के साथ अटैच करना चाहते हैं। तो इन दोनों ही तरीकों को हम जानेंगे कि इन दोनों ही तरीकों से हम अपने मेल में किसी फाइल को कैसे अटैच कर सकते हैं। तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर मैं आपसे यही कहूंगा कि आप इस पूरी वीडियो को जरूर ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों, अब आपके विशेष समय को नष्ट न करते हुए सीधे हम चलते हैं अपने मेन टॉपिक की ओर। तो इसके लिए सबसे पहले हम चलते हैं अपनी मोबाइल पर। तो इस समय आपको अपनी वीडियो में हमारे मोबाइल की जो मेन स्क्रीन है यह दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, मोबाइल के जरिए यदि आप किसी व्यक्ति को Gmail के माध्यम से मेल सेंड करना चाहते हैं तो इसके दो रास्ते होते हैं। पहला रास्ता है कि आप Gmail का जो डिफॉल्ट एप्लीकेशन है उसका उपयोग करें। दूसरा रास्ता हो सकता है कि आप किसी ब्राउजर के जरिए आप किसी व्यक्ति को मेल सेंड करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो Gmail का डिफॉल्ट एप्लीकेशन होता है उसके जरिए हम इस कार्य को कैसे करते हैं। तो इसके लिए जो हमारा Gmail का एप्लीकेशन है, मैंने अपने होम स्क्रीन पर फोल्डर के अंदर इसको सेव करके रखा हुआ है। तो यह जो ब्लिंक करता हुआ एरिया दिखाई दे रहा है, इसके अंदर हमारा Gmail का एप्लीकेशन है। तो यह देखिए, यहाँ जो यह ब्लिंक करती हुई एरिया दिखाई दे रही है, यह जो एप्लीकेशन है यह Gmail का एप्लीकेशन है। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, इस समय यह एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। अब हमें यदि किसी को मेल भेजना है तो देखिए, मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था, हमको सबसे पहले कंपोज की ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो चलिए हम कंपोज के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब यह मेल को कंपोज करने का यह ऑप्शन हमारे मोबाइल में ओपन हो चुका है। तो दोस्तों, हमने अपने पिछले मेल में जिसको हमने एग्जाम्पल लिया हुआ था, सेम वही चीज को हम यहाँ पर ले लेते हैं। तो देखिए, एक LIC एजेंट अपने क्लाइंट को LIC की प्रीमियम की इंटीमेशन सेंड कर रहा है। उसका एक यह डाटा बनाया हुआ है, आप चाहें तो इस मेल को पढ़ सकते हैं। तो मैंने यह मेल एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं आपके साथ ले लिया हूँ। अब हमें इसके साथ एक फाइल अटैच करनी है। तो दोस्तों, इसके लिए यदि आप ऊपर की ओर ध्यान देंगे जहां पर कि एक राउंडेड कॉर्नर रेक्टेंगल ब्लिंक करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, जो कि येलो कलर का है, उसके नीचे एक पिन जैसा बना हुआ दिखाई दे रहा होगा। हमको सबसे पहले इस ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। अब दोस्तों जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, दो ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएंगे। पहला ऑप्शन है अटैच फाइल का और दूसरा ऑप्शन है इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव का। तो यह जो पहला वाला ऑप्शन है इसका उपयोग क्या है दोस्तों, यदि जो फाइल आप क्लाइंट को सेंड करना चाहते हैं वह फाइल आपके मोबाइल के अंदर सेव है, तब तो हम इस पहले वाले ऑप्शन का यानी अटैच फाइल का उपयोग करेंगे। और यह जो दूसरा वाला ऑप्शन है इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव, इसका उपयोग हम तब करेंगे जब जो गूगल ड्राइव है, यदि आपने किसी फाइल को अपने गूगल ड्राइव में सेव करके रखा हुआ है तब हम इस ऑप्शन का उपयोग करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अटैच फाइल का उपयोग करते हैं। तो इसके लिए हम अटैच फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप अटैच फाइल पर क्लिक करेंगे, आपकी मोबाइल में जो भी फाइलें हैं वो आपको दिखाई देने लगेंगी। यदि आपको यह फाइल यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही तो आपने मोबाइल में जहां भी सेव किया हुआ है, जिस भी फोल्डर में सेव करके रखे होंगे, आप उसको खोज सकते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, मैंने यहाँ पर एक पीडीएफ फाइल ऑलरेडी सेव करके रखी हुई है आपको समझाने के लिए। तो मैं इस पीडीएफ फाइल को पिक कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम यह जो पीडीएफ फाइल के ऊपर एक रेक्टेंगल ब्लिंक करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप इस फाइल पर क्लिक करेंगे, यह जो फाइल है आपके मेल के साथ अटैच हो जाएगी। अब यदि आप चाहें तो डायरेक्टली इस मेल को, यह जो ऊपर एरो बना हुआ है, इस पर क्लिक करके अपने क्लाइंट को इस मेल को सेंड कर सकते हैं। लेकिन अभी यहाँ पर एक चीज बाकी है कि हम यदि किसी फाइल को गूगल ड्राइव में सेव करके रखे हैं तो उस फाइल को हम इस मेल के साथ कैसे अटैच करेंगे। तो चलिए एक बार फिर से हम ऊपर यह जो पिन जैसा बना हुआ है उस पर क्लिक कर देते हैं और अब हम इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं। अब जैसे ही आप इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी जो मोबाइल की स्क्रीन है कुछ इस तरह से बदल जाएगी। अब यहाँ पर यह जो माई ड्राइव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हम इस पर क्लिक करते हैं। अब जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके गूगल ड्राइव में जितनी भी फाइल, जैसी भी फाइल आपने सेव करके रखी होगी, वो सारी की सारी फाइल आपको दिखाई देने लगेगी। तो यहाँ पर यह देखिए, एग्जाम्पल के तौर पर देवांश उपाध्याय के नाम से मैंने एक पीडीएफ फाइल बनाकर रखी है। हम इस फाइल को क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप इस फाइल पर क्लिक करेंगे, एक सही का निशान यहाँ पर बन जाएगा, जैसा कि आपको इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। और नीचे साइड में सेलेक्ट का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। जब तक आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं किए थे तब तक यह हाईलाइट नहीं था, और जैसे ही आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, यह जो सेलेक्ट वाला ऑप्शन है ये हाईलाइट हो जाएगा। हमको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यह जो गूगल ड्राइव में आपकी फाइल सेव थी यह आपके मेल के साथ अटैच हो चुकी है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप अपने मोबाइल में अगर कोई फाइल पड़ी हुई है या फिर आपके गूगल ड्राइव में कोई फाइल पड़ी हुई है तो आप उसको आसानी से अपने मेल के साथ अटैच करके आप अपने क्लाइंट को या फिर अपने दोस्तों को सेंड कर सकते हैं। अब यदि आपको यहीं से इस मेल को सेंड करना है तो ऊपर जो एरो बना हुआ है, आप इस एरो की बटन पर क्लिक करके आप इस मेल को सेंड कर सकते हैं। अब दोस्तों एक समस्या देखिए, जब आप मोबाइल के एप्लीकेशन का उपयोग करते हैं यानी Gmail के एप्लीकेशन का उपयोग करते हैं तो आप किसी इमेज को मेल के बीच में अटैच नहीं कर सकते। दूसरा चीज, यहाँ पर इमोजी लगाने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। तीसरा चीज, आप यहाँ पर कोई लिंक अटैच नहीं कर सकते। लेकिन ऐसा नहीं है कि यदि आप एप्लीकेशन के साथ अगर यह कार्य नहीं कर सकते हैं तो मोबाइल के जरिए यह कार्य नहीं होगा। यह कार्य आप मोबाइल से भी बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो यह कार्य यानी कि हम लिंक को अपने मेल के साथ कैसे अटैच करें, अपने मेल के बीच में हम किसी इमेज को कैसे इंसर्ट करें ताकि जब हमारा जो व्यूअर है यानी कि हमने जिसको मेल भेजा हुआ है वह जब हमारे मेल को ओपन करे तो ओपन करते समय वह अटैच फाइल में इमेज न दिखाई दे, वह इमेज मेल के बीच में ही डिस्प्ले होने लगे। यह कार्य हम कैसे कर सकते हैं और इमोजी कैसे ऐड कर सकते हैं, इसको हम अपनी आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि यह जो छोटी सी जानकारी है यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। तो दोस्तों यदि आप इसी तरह की जानकारी से भविष्य में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे YouTube channel IOCE को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें। इसका फायदा यह होगा कि जब भी हमारे चैनल पर कोई नई वीडियो पोस्ट होगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूंगा। रिक्वेस्ट यह है कि हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और सपोर्ट के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यदि आपको हमारी यह वीडियो उपयोगी लगी है और अच्छी लगी है तो इस वीडियो के नीचे लाइक की बटन बनी हुई है, उस लाइक की बटन पर क्लिक करके हमारी वीडियो को और हमारे चैनल को प्रमोट करने में हमारी मदद जरूर करें। और यदि आपका कोई ऐसा दोस्त है जिसको Gmail के संबंध में जानकारी नहीं है तो आप इस वीडियो के लिंक को अपने साथी दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इसका दोहरा लाभ होगा। पहला लाभ तो आपके उस दोस्त को यह हो जाएगा कि उसको Gmail की जानकारी हो जाएगी और दूसरा लाभ आपके इस दोस्त को भी हो जाएगा यानी कि मुझे हो जाएगा कि हमारे चैनल को प्रमोट होने में थोड़ी सी आपकी मदद मिल जाएगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी मदद जरूर करेंगे। अब इसी उम्मीद के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.